हेलो दोस्तों, मैं हूं परविंदर और इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने Google Analytics के अंदर एक नया यूज़र या फिर किसी को भी आप अपने Google Analytics में कैसे ऐड कर सकते हैं। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको अपने Google Analytics को ओपन करना है और आपका Google Analytics के सामने कुछ ऐसा डैशबोर्ड अब दिखाई देगा। अब यहाँ पे आपको लेफ्ट साइड में आना है और यहाँ पे जो ये एरो का सिंबल है, छोटा सा एरो का सिंबल, इसके ऊपर क्लिक करना है। तो अब ये ज़्यादा डिटेल्स आपके सामने ओपन हो जाएंगे और जो सेटिंग्स का आइकन है यहाँ admin, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। अब हमारी जो admin सेटिंग्स हैं वो ओपन हो चुकी हैं और यहाँ से आपको प्रॉपर्टी को सिलेक्ट करना है या फिर पहले आप अकाउंट को सिलेक्ट कीजिए और उसके बाद में आपको जो प्रॉपर्टी है उसको सिलेक्ट करना है। जिस भी प्रॉपर्टी के लिए आप यूज़र अकाउंट ऐड करना चाहते हैं, नए यूज़र को ऐड करना चाहते हैं, उसको सिलेक्ट कीजिए और उसके बाद में हमारे सामने प्रॉपर्टी यूज़र मैनेजमेंट का ऑप्शन आएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे आपके सामने ऐसा डैशबोर्ड अपीयर होगा। राइट साइड में सबसे ऊपर आपको प्लस के सिंबल के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे ऐड यूज़र के ऊपर क्लिक कीजिए। अब यहाँ पे आपको जो यूज़र है उसकी ईमेल आईडी डालनी है। ईमेल आईडी डालने के बाद एंटर प्रेस कीजिए और अगर आप मल्टीपल ईमेल आईडी डालना चाहते हैं तो आप यहाँ पे आईडी डाल सकते हैं। उसके बाद में आपको यूज़र को नोटिफाई करना है या फिर नहीं करना है, इसको मैं फ़िलहाल के लिए अनचेक कर देता हूँ। और उसके बाद में है नीचे परमिशन, आप उन्हें क्या परमिशन देना चाहते हैं, एडिट की, कोलैबोरेट की या सिर्फ रीड और एनालाइज करने की। इसके साथ ही आप एडवांस परमिशन भी दे सकते हैं मैनेज यूज़र्स की, यानी कि इन इनकी जो परमिशन है वो यहाँ पे लिखा हुआ है। जो मैनेज परमिशन की है वो यूज़र को ऐड कर सकता है और परमिशन चेंज कर सकता है। रीड और एनालाइज वाला सिर्फ देख सकता है, एडिट वाला कुछ फिल्टर वगैरह ऐड कर सकता है, व्यू ऐड कर सकता है, फिर गोल्स ऐड कर सकता है। और कोलैबोरेट वाला जो शेयर डाटा वगैरह है उनके साथ कोलैबोरेट कर सकता है। तो फिलहाल हम मैं सिर्फ जो access देता हूँ वो रीड, एनालाइज और एडिट का access मैं दे देता हूँ। और सबसे ऊपर आपको राइट साइड में ऐड के ऊपर क्लिक करना है। अब जो हमारा यूज़र है वो ऐड हो चुका है और यहाँ पे दिखाई देगा। अगर आप इसको रिमूव करना चाहते हैं तो राइट साइड में फिर से ये जो तीन डॉट दिखाई दे रहे हैं इसके ऊपर क्लिक कीजिए और रिमूव access के ऊपर क्लिक कीजिए। ये जो हमारा अकाउंट है फिर से रिमूव के ऊपर क्लिक कीजिए। जो आपने नया यूज़र ऐड किया था ये उसका access रिमूव कर देगा। उम्मीद है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। ऐसी ही और हेल्पफुल वीडियोज़ के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।